हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के विज्ञान का प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आपके 2024 बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है, आज इस पेपर का यहाँ पे पूरा हल देखेंगे। देखिए फ्रेंड्स, जो ये टेस्ट हुआ था आपका 50 नंबर का टेस्ट था, समय जो आपको दिया गया था डेढ़ घंटे का था, ठीक है। और ये टेस्ट था प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन का। अब चलिए इसका संपूर्ण हल आपको बताते हैं। फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका पहला सवाल था कि किस माध्यम में प्रकाश की चाल न्यूनतम होती है, जिसका ऑप्शन था हीरा, जल, कांच, केरोसिन। देखिए फ्रेंड्स, इसको हल करने से पहले आपको बता दें कि 2024 में जो बोर्ड का एग्ज़ाम होने वाला है उसमें यह प्रश्न आपको सेम टू सेम पूछा गया, ठीक है। तो देखिए, आप इस वीडियो को बस अंत तक जरूर देखिएगा और इन सभी प्रश्नों को आप हल एक बार ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जो पहला है, पहले का सही जवाब आपका हीरा होगा, ठीक है। तो आपका प्रकाश की चाल न्यूनतम किसमें होती है, तो हीरे में आपकी प्रकाश की चाल न्यूनतम होती है, ठीक है। अब चलिए दूसरे क्वेश्चन को हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका दूसरा सवाल है कि एक अवतल लेंस की फोकस दूरी पाँच मीटर है, तो इसकी क्षमता होगी, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए, इस सवाल को हल करके बताते हैं। देखिए, क्षमता बराबर आपका क्या होता है कि पी इक्वल टू एक बटा के स्मॉल एफ होता है, ठीक है। यहाँ भी देखिए फोकस दूरी क्या दिया है, पाँच, यहाँ पे वन, एफ का मान कितना है पाँच, पाँच, तो भाग दें कितना होगा जीरो दशमलव दो, और क्षमता का मात्रक डायोप्टर होता है जिसको डी से दिखाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा है अवतल लेंस, आपका याद रखना रहना चाहिए कि अवतल लेंस, ठीक है, एक अवतल लेंस होता है और एक होता है उत्तल लेंस, दोनों का कंसेप्ट यहीं पे बता देते हैं जिसको आप याद रखिए। देखिए फ्रेंड्स, अवतल लेंस की जो क्षमता होती है ऋणात्मक होती है और उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है धनात्मक होती है। तो यहाँ पे देखिए ऋण दिया है तो यहाँ पे क्या होगा, अवतल लेंस की क्षमता ऋणात्मक, इसलिए कि यहाँ पे अवतल लेंस दिया है तो इसलिए इसका क्या हो जाएगा माइनस जीरो दशमलव दो डायोप्टर, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स चलिए अगले तीसरे नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका तीसरा नंबर का सवाल है कि एक अवतल लेंस द्वारा किसी वस्तु का बना प्रतिबिंब होता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे लेंस को ध्यान में दीजिएगा कि कौन सा लेंस है, अवतल लेंस। यहाँ पे ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए। देखिए, आभासी उल्टा व छोटा, आभासी सीधा व बड़ा, आभासी सीधा व छोटा, आभासी उल्टा व बड़ा। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को बताए थे कि अवतल लेंस के द्वारा छह प्रतिबिंब बनाया जाता है, जिसमें से छठवां नंबर का जो कंडीशन होता है उसमें अवतल लेंस के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वो बनता है आपका आभासी बनता है।
फिर इसके अलावा क्या बनता है, सीधा बनता है और वस्तु से बड़ा बनता है। क्या बनता है, वस्तु से बड़ा। तो ये वाला ऑप्शन देखिए किसमें है। देखिए फ्रेंड जब देखेंगे आभासी, सीधा व बड़ा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये अवतल लेंस का छठवां नंबर का कंडीशन था, ठीक है। अब फ्रेंड्स चलिए अगले नंबर, अगले नंबर के देखते हैं फ्रेंड्स। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे अवतल लेंस दिया है ना, तो अवतल लेंस का ये वाला ऑप्शन ना हो कि आपका कौन सा होगा, आभासी, सीधा और छोटा होगा, ठीक है। अवतल लेंस के जो कंडीशन होता है, आभासी सीधा वस्तु से छोटा बनता है, ठीक है, यहाँ पे। और अवतल लेंस के द्वारा सिर्फ केवल व केवल कौन सा बनता है, एक ही प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। वस्तु को कहीं पे भी रखेंगे इसके द्वारा एक ही प्रतिबिंब बनता है, आभासी, सीधा, छोटा, ठीक है। तो ये मिस्टेक हो गया था, इसको आप सुधार लीजिएगा। इसका सही जवाब कौन सा होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का आपका सवाल है कि कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है। ऑप्शन है जल, कांच, प्लास्टिक व मिट्टी। तो देखिए फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा डी वाला, कि, कि लेंस बनाने के लिए मिट्टी का प्रयोग नहीं करते हैं, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। पांचवा नंबर का जो सवाल है आपका, वायु में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकंड है, तो तीन बटा के दो अपवर्तनांक वाले कांच में प्रकाश की चाल होगी। देखिए फ्रेंड्स अपवर्तनांक एन बराबर क्या होता है, सी अपन भी होता है, जहाँ पे प्रकाश की चाल है और ये माध्यम में प्रकाश की चाल है। तो एन देखिए अपवर्तनांक तीन बटा के दो दिया है, सी का मान दिया है तीन गुणे दस पे आठ, अपन भी का मान ज्ञात करना है। देखिए तीन से तीन कट जाएगा, तो यहाँ पे एक एक तो भी इधर करेंगे तो भी हो जाएगा, दो का गुणा तीन करेंगे दो गुणे दस पे आठ हो जाएगा, कितना हो जाएगा, दो गुणे दस पे आठ मीटर प्रति सेकंड। तो चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तो ऑप्शन ए वाला क्या हो जाएगा आपका सही जवाब होगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। छठवां नंबर का आपका सवाल है कि समतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, ठीक है। ये प्रश्न आपको कई बार बता चुके हैं फ्रेंड्स कि समतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होता है, तो समतल दर्पण की फोकस दूरी अनंत होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा बी वाला, ठीक है। अब आपका सातवां नंबर का सवाल है कि एक उत्तल दर्पण की फोकस दूरी होगी जिसकी वक्रता त्रिज्या दिया है बत्तीस। तो फ्रेंड्स देखिए आपको बताया था कि एफ इक्वल टू क्या होता है, आर बाई टू, ठीक है। यहाँ पे वक्रता त्रिज्या आर का मान दिया है बत्तीस बटा के दो, तो भाग देंगे कितना होगा सोलह सेंटीमीटर। तो इसका सही जवाब क्या होगा सोलह सेंटीमीटर। तो बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स अगले नंबर के आठवें नंबर के सवाल को देखते हैं। आठवां नंबर का है कि किस दर्पण के सामने किसी वस्तु को रखने पर उसका प्रतिबिंब वास्तविक, उल्टा व आकार में कुछ छोटा बनता है। आपको दर्पण के बारे में बताना है फ्रेंड्स। देखिए वास्तविक बन रहा है, उल्टा बन रहा है और वस्तु से कुछ छोटा बन रहा है, तो किसके द्वारा ऐसा कंडीशन होता है, तो ये होता है आपका अवतल दर्पण के द्वारा, ठीक है। अब फ्रेंड्स आपका नौवां नंबर का सवाल है कि समतल दर्पण द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का आवर्धन होता है। तो फ्रेंड्स देखिए अभी बताएं कि समतल दर्पण का फोकस दूरी क्या होता है? तो फोकस दूरी आपका अनंत होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे आप समतल दर्पण का आवर्धन पूछा है तो इसका आवर्धन कितना होता है? एक। इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला हो जाएगा, ठीक है। आपका अगला नंबर का सवाल है कि दर्पण की फोकस दूरी एफ तथा वक्रता त्रिज्या आर के बीच संबंध है। देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको बताए हैं कि आपका एफ बराबर होता है वक्रता त्रिज्या का आधा। यहाँ पे देखिए संबंध देखेंगे तो आर बाई टू कहीं पे नहीं दिया, तो इसका क्या करेंगे, त्रिज्या गुणा करेंगे तो कितना, दो का एफ में करेंगे टू एफ बराबर कैपिटल आर हो जाएगा। क्या होगा, टू एफ बराबर कैपिटल आर। तो देखिए इसका सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको दस क्वेश्चन बहुविकल्पी था, अब यहाँ से दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे, ठीक है। देखिए ग्यारह नंबर का सवाल पूछा गया था आपसे कि पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल दर्पण से कोई बिंब दस सेंटीमीटर दूरी पर रखा है तो प्रतिबिंब की स्थिति तथा प्रकृति ज्ञात कीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे जब ध्यान से देखिए, यहाँ पे कौन सा दर्पण, उत्तल दर्पण, तो पहले ऊपर लिख लीजिएगा उत्तल दर्पण। क्या लिखना है आपको, उत्तल दर्पण। अब फ्रेंड्स देखिए उत्तल दर्पण में है तो आपको यहाँ पे क्या दिया है, पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी। तो उत्तल दर्पण की फोकस दूरी क्या होता है, पंद्रह सेंटीमीटर है तो दिया है पंद्रह सेंटीमीटर। उत्तल दर्पण की फोकस दूरी क्या होता है फ्रेंड्स, धनात्मक होता है, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। फिर कह रहा है कोई बिंब मतलब वस्तु दस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा है, तो यानी यहाँ पे वस्तु की दूरी कितना दिया है, यानी कि वस्तु की दूरी को यू से दिखाते हैं, यू बराबर दिया है दस सेंटीमीटर। फ्रेंड्स वस्तु की दूरी को हमेशा क्या दिखाते हैं, माइनस से दिखाते हैं, तो ये माइनस से होता है, ठीक है। उत्तल दर्पण में यू का मान क्या होगा, माइनस, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ प्रतिबिंब की स्थिति पूछ रहा है, तो प्रतिबिंब की पहले दूरी ज्ञात करते हैं, इसे भी से दिखाते हैं, यही पूछ रहा है। तो दर्पण के लिए देखिए फार्मूला क्या होता है फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा कि एक बटा की एफ बराबर one upon V plus one upon U होता है। अब यहाँ मान रख लेते हैं, वन अपान एफ का मान कितना दिया है पंद्रह, वन अपान भी, भी का मान कितना दिया है वन अपान माइनस दस, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स वन अपान पंद्रह होगा, वन अपान भी ये माइनस है तो ये क्या कर देगा, इसको माइनस वन अपान दस कर देगा। इसको पक्षांतर कीजिए, एक बटा के पंद्रह हो जाएगा, इसको इधर लाएंगे तो प्लस एक बटा के दस हो जाएगा, वन अपान भी। अब देखिए पंद्रह और तीस के एलसीएम निकालेंगे कितना हो जाएगा आपका, पंद्रह पंद्रह और दस, सॉरी दोस्तों पंद्रह और दस के एलसीएम तीस होगा। पन, अब इसका हल करेंगे तो दो हो जाएगा यहाँ पे, प्लस यहाँ पे कितना होगा एक हो जाएगा, बराबर वन अपान भी हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दो एक तीन, तीन बटा के तीस वन अपान भी। अब तिरिया गुणा कर लीजिए फ्रेंड्स, या पहले इसको काट लीजिए। देखिए तीन का तीन, तीन का इसमें करेंगे दस हो जाएगा, भी का एक में गुणा करेंगे कितना हो जाएगा भी, और दस का एक में करेंगे दस, यानी दस सेंटीमीटर। क्या हुआ आपका दस सेंटीमीटर इसका आया। तो इस प्रकार से देखिए फ्रेंड्स आपका प्रतिबिंब वस्तु की प्रतिबिंब की दूरी कितना आया दस सेंटीमीटर। अब देखिए फ्रेंड्स दस सेंटीमीटर तो आ गया। यहाँ पे इसकी देखिए सवाल पूछ रहा है स्थिति और प्रकृति बताइए, तो उत्तल दर्पण की एक ही कंडीशन होता है फ्रेंड्स, वह बनता है आपका प्रतिबिंब कैसा, आभासी बनता है।
आभासी बनेगा, सीधा बनेगा और क्या बनता है फ्रेंड्स, वस्तु से छोटा बनता है। क्या बनता है, छोटा बनेगा। देखिए आभासी बनता है, सीधा बनता है, वस्तु से छोटा बनता है, यानी कि वस्तु को प्रति मतलब कि वस्तु को कहीं भी, भी रख देंगे तो आभासी सीधा वस्तु से छोटा। तो यही आपको लिखना था, ठीक है। तो ये इसका सही जवाब क्या था कि भी इक्वल टू कितना आया था, दस सेंटीमीटर आया था, आभासी सीधा वस्तु से छोटा। तो इसका सही जवाब ये था, ठीक है। आप एक बार मिला लीजिएगा कि आप क्या हल किए हैं। चलिए बारहवां नंबर का आपका सवाल है कि प्रकाश के अपवर्तन के नियम समझाइए। तो आपको फ्रेंड्स पता है कि प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम हैं। चलिए यहाँ पे फ्रेंड्स आपको प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स प्रकाश के अपवर्तन के जो दो नियम थे आपके कौन कौन से हैं। देखिए प्रकाश के अपवर्तन के पहले आपतित किरण, ठीक है, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब जो होता है तीनों एक ही तल में होता है। पहला नियम यह था। दूसरा नियम आपका था कि आपतन कोण की ज्या साइन आई तथा अपवर्तन कोण की ज्या साइन आर का अनुपात क्या होता है, एक नियतांक होता है, ये आपको लिखना था। फिर लिखना था इसको कि sine I upon sine R बराबर नियतांक। तो ये आपका बारहवां नंबर का इसका आंसर ये आपको लिखना था, जिसे स्नेल का नियम भी कहते हैं। तो ये प्रकाश के अपवर्तन के दो नियम ये आपको पेपर में लिखना था, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको बताते हैं यहाँ पे आपका अगला प्रश्न था तेरहवां कि अवतल दर्पण के ध्रुव एवं फोकस दूरी के मध्य रखी वस्तु के प्रतिबिंब के बनने का किरण आरेख खींचिए। चलिए ये फ्रेंड्स इसको किरण आरेख द्वारा को समझाते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये आपका क्या है, आपका एक अवतल दर्पण है। क्या है, अवतल दर्पण। ये क्या है आपका मुख्य अक्ष है, यहाँ पे ध्रुव होता है, यहाँ पे एफ और यहाँ पे क्या होता है आपका सी होता है। यहाँ पे कह रहा है कि ध्रुव और फोकस दूरी, तो यहाँ पे ध्रुव है और फोकस दूरी के बीच में वस्तु को रखा गया है। तो आपको पता होगा कि पहला प्रकाश के मुख्य अक्ष के समानांतर जाता है और मुख्य फोकस होकर जाती है, लेकिन यह प्रतीत होता है कि यहाँ से आती हुई प्रतीत पीछे चला जाता है, ठीक है। अब दूसरी प्रकाश किरण जो होता है वक्रता केंद्र से होकर जाता है, देखिए इस प्रकार से जाएगा, ठीक है। तो जिस माध्यम में जाता है परावर्तन होने के बाद उसी से वापस चलाता है, लेकिन आपको प्रतीत होगा कि ये पीछे चला जाता है, ठीक है। जहाँ पे एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेगा वहीं पे इसका क्या बनता है, प्रतिबिंब बनता है, जो कि सीधा बनता है। यही फ्रेंड्स लिखना था, बताना था कि अवतल दर्पण ध्रुव और फोकस दूरी के बीच रखने पर ऐसा आपको प्रतिबिंब बनता है। अब देखिए इसको लिखना था तो कैसा लिखना था कि जब वस्तु को, देखिए जब वस्तु को एफ एवं पी ना, एफ एवं पी के बीच रखा जाता है तो वस्तु तो प्रतिबिंब जो बनता है, देखिए प्रतिबिंब कैसा बन, आभासी बन रहा है, फिर देखिए सीधा बन रहा है और वस्तु से बड़ा। ठीक है, तो देखिए वो जब वस्तु को एफ एम पी के बीच रखा जाता है तो प्रतिबिंब जो बनता है आभासी बनता है, सीधा बनता है, वस्तु से बड़ा बनता है। ठीक है, बड़ा बनता है। ये इसका खाली जवाब था, इतना ही आपको इस प्रश्न का आंसर देना था। ठीक है, ये तेरहवां का आंसर हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स चौदहवां नंबर का है आपका सवाल कि अवतल एवं उत्तल दर्पण की दो का उपयोग लिखिए। तो इसका दो दो उपयोग लिखना था। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे क्या है अवतल दर्पण। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको अवतल दर्पण था, तो अवतल दर्पण का उपयोग पता है कहाँ पे करते हैं, एक तो दाढ़ी बनाने के लिए जो शीशा यूज करते हैं, दाढ़ी बनाने वाले शीशे में, दाढ़ी बनाने शीशे में करते हैं। दूसरा अवतल दर्पण का प्रयोग कहाँ पे करते हैं फ्रेंड्स, ठीक है, हेडलाइट में करते हैं, जो गाड़ी के सामने वाला होता है हेडलाइट में क्या पे करते हैं, देखिए यहाँ पे लिख देते हैं हेडलाइट, हेडलाइट। ठीक है, तो ये इसका दो उपयोग था। फिर यहाँ फ्रेंड्स उत्तल दर्पण का लिखना था, तो उत्तल दर्पण का देखिए पहला उपयोग था कि गाड़ी के पीछे का दृश्य देखने पे, गाड़ी के पीछे की दृश्य देखने में पहला उपयोग तो ये था। दूसरा था कि बाजार में लगे लैंप, लैंप प्रयोग करते हैं, यही ये आंसर लिखना था। ठीक है, तो इस प्रकार से इन सब का आंसर आपको लिखना था। अब देखिए फ्रेंड्स आपके सामने जो पंद्रहवां नंबर का सवाल है, पंद्रहवां नंबर का सवाल जो है इसका जवाब क्या देना था आपको यहाँ पे बताते हैं। देखिए यहाँ पे है कि वायु के सापेक्ष जल तथा कांच के अपवर्तनांक क्रमशः चार बटा के तीन एम तीन बटा के दो है, तो जल का कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक ज्ञात करना था। तो पहले यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स वायु के सापेक्ष जल का अपवर्तनांक, तो देखिए अपवर्तनांक को एन से दिखाते हैं, वायु के सापेक्ष करा तो ए को यहाँ पे वायु के इंग्लिश में एयर कहते हैं, इसका पहला लेटर लिया जाता है। जल है, जल को डब्ल्यू से वाटर होता है ना, तो ए एन डब्ल्यू का मान कितना दिया है आपका चार बटा के तीन। ठीक है, फिर इसके बाद यह देखिए वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक यानी कि ए एन जी ग्लास का अपवर्तनांक कितना दिया है तीन बटा के दो। अब इसे पूछ रहा है जल तथा कांच के सापेक्ष अपवर्तनांक, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा friends, W N G formula क्या बनेगा, देखिए इसका फार्मूला होता है ए एन, ठीक है, ए एन जी होता है अपान ए एन डब्ल्यू होता है। बस यहाँ मान रख लीजिए। अब यहाँ पे मान रखेंगे तो कितना होगा चार बटा के तीन है तो चार बटा के तीन रखेंगे अपान ए एन जी का मान कितना है फ्रेंड्स, ए एन जी का मान है आपका, चलिए यहाँ पे हल करते हैं, ए एन जी का मान है तीन बटा के दो तो तीन बटा के दो रखेंगे अपान इसका कितना है चार बटा के तीन है तो चार बटा के तीन रखेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स तीन बटा के दो, जब बटा के बटा रहता तो ये प, प, पता है ना भिन्न पलट जाता है, तो ये कितना तीन बटा के चार हो जाएगा, तितली के नौ और चार दूना के आठ। यही क्या था इसका आंसर था, यानी कि जल के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक कितना था, नौ बटा के आठ, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका आंसर लिखना था। अब देखिए फ्रेंड्स अगला आपका है सवाल, चलिए इसको यहीं पे बता देते हैं। देखिए क्या है, लेंस की क्षमता से क्या तात्पर्य है। आपको लेंस की क्षमता का परिभाषा बताना था। देखिए फ्रेंड्स लेंस की क्षमता को पी से दिखाते हैं, पी इक्वल टू क्या होता है, वन अपान एफ होता है, ठीक है, जिसका मात्रा क्या होता है, डायोप्टर होता है। क्या होता है, डायोप्टर। अब देखिए फ्रेंड्स इसका परिभाषा लिखना था कि लेंस की जो क्षमता होती है कैसे लिखेंगे, लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता जो होता है, लेंस की, देखिए लेंस की फोकस दूरी, दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती, व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। देखिए यही लिखना था आपको कि लेंस की क्षमता जो होता है, लेंस की जो क्षमता होता है फोकस दूरी की क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है, और लेंस की क्षमता का मात्रा क्या होता है, डायोप्टर होता है। अब फ्रेंड्स देखिए जाओ यहाँ पे एफ रहता है आपका किस में रहता है, मीटर में, तो मीटर में रहता है तो यह फार्मूला लगता है। यदि आपका फोकस दूरी किस में रहता है, सेंटीमीटर में, यहाँ पे सौ बटा के क्या हो जाता है एफ, और इसको लिखते हैं सेंटीमीटर। यदि एफ का मान सेंटीमीटर में दिया रहेगा यह फार्मूला, और मीटर में दिया रहेगा तो यह फार्मूला, ठीक है। तो फ्रेंड्स टेस्ट में आपका इतने सोलह क्वेश्चन दिए थे आप सभी को, ठीक है। इसमें से कम से कम आपका दस क्वेश्चन बहुविकल्पी था और छः क्वेश्चन आपका जो था अति लघु उत्तरी था, लघु उत्तरी मान लीजिए लघु उत्तरी था, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार से टेस्ट कराते रहेंगे और उसका हल आपको प्रोवाइड करते रहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।